नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं सांत्वना आपके साथ। बिहार में बम्पर बहाली जल्द ही शुरू होने जा रही है। जी हां, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की सरकार की तरफ से बड़ा आदेश जारी हो चुका है, जिसके तहत बिहार में कुल 19,000 पुलिस कर्मियों की तैनाती होने जा रही है और इस बम्पर बहाली की प्रक्रिया की जल्द शुरुआत भी होगी। इसके तहत 112 की सेवा में भी पुलिस कर्मियों की तैनाती की जा रही है। सरकार की तरफ से क्या कुछ फैसला सामने आया है, जानते हैं। दरअसल बिहार में डायल 112 यानी कि ERSS emergency response support system के दूसरे चरण की शुरुआत होने जा रही है। इसमें 800 नए चार पहिया वाहनों के साथ ही 200 मोटरसाइकिलें भी खरीदी जाएंगी। ये पहला मौका है जब बिहार पुलिस की ERSS में मोटरसाइकिलें भी शामिल की जा रही हैं, ताकि किसी घटना होने पर संकरी गलियों में भी आसानी से प्रवेश किया जा सके। कई शहरों में ऐसी गलियां मौजूद है जहां गाड़ी प्रवेश नहीं कर सकती। साथ ही शहरों में जाम की स्थिति होने पर घटनास्थल तक जल्द पहुंचा जा सके। मोटरसाइकिल खरीदने से संबंधित प्रस्ताव तैयार किया जा रहा है। इसके अलावा ERSS का संचालन सही तरीके से करने के लिए सिपाही से दरोगा तक के 19,000 कर्मियों की बहाली की जाएगी। ये बहाली दो चरणों में होगी। ERSS में बहाली से संबंधित प्रस्ताव पर कैबिनेट की मंजूरी मिल चुकी है। इसके बाद अब वित्त विभाग समेत अन्य विभागों से अंतिम रूप से मोहर लगाने के बाद इसे संबंधित अधिसूचना राज्य सरकार जारी करेगी। इसके तहत ही बहाली की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। इस वर्ष के अंत तक पुलिस महकमा में करीब सड़सठ पदों पर बहाली होनी है, जिसमें सिपाही की संख्या सबसे ज्यादा है। इसकी शुरुआत ERSS में होने वाली बहाली से होने जा रही है। आपको बताते चलें कि पुलिस महकमा नए वर्ष में अपनी क्षमता का विस्तार करने के साथ ही ERSS को सुदृढ़ करने पर खास तौर से ध्यान दे रही है। वर्तमान में डायल 112 में 400 गाड़ियां तैनात हैं। 800 नई गाड़ियां आने से इनकी संख्या बढ़कर 1200 हो जाएगी। तब पूरे राज्य में कोई घटना होने पर पुलिस 20 से 25 मिनट में पहुंच जाएगी। डायल 112 में प्रति वाहन 3 सिपाही, एक जमादार या दरोगा समेत 4 कर्मी की आवश्यकता पड़ सकती है। 3 शिफ्ट में एक वाहन पर 12 कर्मियों की ड्यूटी लगती है। 800 नए वाहनों के आने पर 9600 कर्मियों की आवश्यकता होगी। इसके अलावा इसे संचालित करने के लिए चल रहे कमांड सेंटर पर अभी करीब 300 कर्मी कार्यरत हैं। नब्बे नब्बे की संख्या में 3 शिफ्ट में इनकी ड्यूटी लगती है। इसमें कॉल टेकर से लेकर डिस्पैचर तक शामिल है। गाड़ियों की संख्या बढ़ने पर कंट्रोल सेंटर के भी कर्मियों की संख्या में बढ़ोतरी होगी। इनकी संख्या 800 तक करने की योजना है। क्षमता बढ़ने पर इसके सॉफ्टवेयर को भी ग्रेड किया जा रहा है। बिहार पुलिस के 19,000 पदों पर बहाली की प्रक्रिया शुरू होने जा रही है, जहां 19,000 पुलिस कर्मियों की तैनाती बिहार में होगी।
डायल 112 की सेवा में पुलिसकर्मियों को तैनात किया जाएगा ताकि किसी भी घटना स्थल पर जल्द से जल्द पहुंचा जा सके। जहां गाड़ियां नहीं जा सकती, जिन संकरी गलियों में गाड़ियां नहीं पहुंच सकती, वहां ये गाड़ियां पहुंचेगी, जिनके लिए मोटरसाइकिलें खरीदी जा रही है। और अब बिहार सरकार लगातार बिहार की सुरक्षा को लेकर अग्रसर होती हुई नजर आ रही है, जिसके तहत ये बहाली अब जल्द बिहार में शुरू होगी। फिलहाल के लिए इस अपडेट में इतना ही। नमस्कार।